अब कुछ हासिल ना कर लूँ, मुझे पढ़ना है सरदी गर्मी बरसाद कुछ भी हो, अब मुझे पढ़ना है लाल टेल, लट्टू, मुंबती सब चलेगा, बस मुझे पढ़ना है सुन छोटे, जरा बच्चों को बोल, बाहर ला कम करें, मुझे पढ़ना है जब तक मेरा appointment ही मेरी पहचाना बन जाए मुझे पढ़ना है जब तक रात के सारे तारे ना जड़ जाए तब तक मुझे पढ़ना है निशाचर हूँ मैं जब तक सारा महला सोकर उठना जाए मुझे पढ़ना है रात को नहीं जगबाया तो सुबा भ्रह्म मूरत में उठ जाना है पर बस मुझे पढ़ना है सबजी मैं नमक कम हो या चाय में चीनी जादा ख्याल इतना ही है कि अब मुझे बस पढ़ना है जिस खुरसी पे बैट के बढ़ रहा हो ना जब तक वो रोना दे तब तक मुझे पढ़ना है ना पढ़ने के सो बहाने है तो भी मुझे पढ़ना है पढ़ने के एक हजार मकसद है और छोटे मेरे लिए तो एक मकसदी काफी है अब मुझे पढ़ना है नीन तो खुली हुई थी पर आँखे भी खुल गई है अब मुझे पढ़ना है दुनिया ने अपनी ओकाद दिखा दी तो मुझे भी दिखाना है इसलिए पढ़ना है जनता के स्वार्थ ज्यादा बढ़ गए तो अब स्वार्थियों से लड़ना है अब मुझे पढ़ना है खरचे के सो सो के नोट लेके ठक चुका हूँ अब मुझे पढ़ना है दुनिया भोला मानती है तो उनको आग का गोला दिखाना है अब मुझे पढ़ना है सुन छोटे पीछे वाली पेंच पे बैट क्योंकि मुझे पढ़ना है जब तक दिमाग में डेटा फीड़ना हो जाए न तब तक मुझे पढ़ना है हर तूफान को उसके माई के पहुँचाना है अब मुझे क्यवल पढ़ना है सुन छोटे वो जो दोखा देखी गई है न उसको कहा देना कि भाईया ने माफ कर दिया है क्योंकि फालतू के लफड़े नहीं रखना अब मुझे पढ़ना है मेरा बाप पत्थर तोड़ तोड़के खुद के हाथ घुटने तुड़ा चुका है अब मुझे पढ़ना है मुझे गरम खाना खिलाते-खिलाते मेरी मा की चमड़ी ठंडी हो गई है अब मुझे पढ़ना है वर्दी पे सितारे लगाना है अब मुझे पढ़ना है दुनिया को जीने का सली का सिखाना है अब मुझे पढ़ना है एक मच्छर आदमी को डेंगू देजता है और एक किताब इंसान को जड़ और उस जड़ से बर्गत का पेड़ बनाना है अब मुझे पढ़ना है घर की बिजली से लेकर बेहन की शादी तक सब खर्चा मुझे उठाना है अब मुझे पढ़ना है मेरे दोस्त मुझे फटीचर बोलते हैं अब मुझे पढ़ना है इस घड़ी को बोल कि जब मैं चलना शुरू करूँ तो अपनी आउकात में चले फास्टू की नोटंगी नहीं करना है अब केवल पढ़ना है बरबाद कहते हैं महले वाले मुझे अब भूटी किस्मत को बरबाद करना है केवल मुझे पढ़ना है जितने बड़े लिविंग रूम में दस लोग बैटते हैं उतने बड़े बात रूम में नहाना है अब मुझे पढ़ना है 11 नमर की गाड़ी से 4WD में माइक्रेट करना है अब मुझे पढ़ना है गंदगी से बाहर निकलना है अब मुझे पढ़ना है खुद को इमानदार साबित करना है अब मुझे पढ़ना है ये रूम किराय का है लेकिन जिंदगी पे नाम अपना है इसलिए अब बस पढ़ना है सिंपल सी बात है कि मैं पढ़ सकता हूँ तो मुझे पढ़ना है क्योंकि बढ़ाई कभी गुडबाई कहे कि ब्लॉक नहीं करेगी इसलिए अब मुझे पढ़ना है खौपड़ी में करोडो आइडियाज है अब उनकी जायकेदार बिर्यानी बनाना है तो भाई मुझे पढ़ना है सुन छोटे जहाँ आज मेरा सिक्का नहीं चलता न वहाँ कल मुझे अपना नोट चलाना है इसलिए बस मुझे पढ़ना है अक्यला समझ कर कुछले कि बहुत साजिश्की गई है अब साजिश्का परदा फास करना है केवल मुझे पढ़ना है हारना मेरे बाप के खून में नहीं लिखा मुझे हर हाल में चीतना है अब मुझे पढ़ना है क्योंकि मैं दुनिया के आगे चुक नहीं सकता और बेवकूफ हो के आगे रुक नहीं सकता इसलिए अब मुझे पढ़ना है जिसको जाना था हो चली गई अब अपने पासबस इस्टाइल अपना है कि केवल पढ़ना है क्योंकि मुश्किल वक्त बीच जाएगा और जो आज तूटेगा वो सीख जाएगा और अब जब सीख चुका हूँ तो आके बढ़ना है अब मुझे पढ़ना है बढ़काने वाले पीछे पढ़े है और अठकाने वाले आगे खड़े है अब इन सबसे निबढ़ना है तो मुझे पढ़ना है आलतु के आइडियाज देने मालों की बारात खड़ी है बहले ही उन सब की खुद की जिंदिये में लगी पढ़ी है बहुत चिलाते हैं यार ये लोग छोटे इनको जरा जाके बोल कि आज मेरा कान बहरा है तो कि मुझे पढ़ना है दुनिया में हर कोई खिसका हुआ है और मुझे चसका चड़ा हुआ है कुछ भी हो जाए ये हैंग और कम नहीं होना है अब मुझे पढ़ना है सिंपल सी बात है यार मुझे अगर टोपर बनना है तो क्यवल मुझे पढ़ना है अब पापा ने कहा है कि बेटा नाम करना है तो उसके लिए भी तो बस पढ़ना है दशरे का रावन तो हर साल जलता है इस बार मेरे 80 का रावन भी जलना है इसलिए आप पढ़ना है ये हाथ फेलाने के लिए नहीं मिलें ये हाथ अक्ष़रों को सहलाने के लिए मिलें अब इनको बड़े प्यार से समझना है तो मुझे पढ़ना है हाथ में धनुश तो पहले से ही था अब टार्केट भी दिखने लगा है तो अब मुझे पढ़ना है नई नई गानिया तो खूब सीखनी अब नई नई थियोरीज भी सीखना है अब मुझे पढ़ना है जब तक खुद किताबों से ग्यान नहीं लूँगा ये दुनिया दोनों कानों से फालतों का ग्यान भरनी रहेगी इसलिए अब मुझे पढ़ना है छोटे एक चीज बता यहाँ जब बहरे हैं क्या कोई मेरी सुनता क्यों नहीं कोई मुझे समझता क्यों नहीं इनको बोल दे कि 36 महीने बाद इनको मेरी ही सुनना है क्योंकि मुझे पढ़ना है एक दिन तो वैसे ही मरके सड़ना है आज टाइम है तो बस मुझे पढ़ना है खुद के संसान से पहले चुनोतियों का संसान बनाना है अब मुझे पढ़ना है इंबल जी बात है कि successful होना है तो बस पढ़ना है और सबसे ज्यादा बड़ी इमारत बनानी है तो नीव के लिए ज्यादा गहरा गड़ा घोतना है इसलिए आभी से मुझे पढ़ना है इस दुनिया में सब के नाम अलग है लेकिन चेहरे एक जैसे है अब मुझे अलग दिखना है तो बस पढ़ना है लोग एक दूसरे से जल टूटा हूँ फिर भी जुटा हूँ और जब मीटर वान है तो क्या मुंबई और क्या पढ़ना है अब तो बस केवल पढ़ना है कुछ बाते मैं भूल नहीं सकता और कुछ मुझे याद रखना है बस यही कारण है कि यह मुझे पढ़ना है छोटे अभी थोड़ा कम-कम य क्या मैं राशनमिटर लगें रिसीवर खराब है उनका कंवल बातें ट्रांसमिट करतें